मेरे प्यारे दोस्तों, आप सबका मेरे चानल स्टोरी लवर्स में स्वागत है। अगर आपको मेरे चानल की स्टोरी पसंद आती है, तो प्लीस मेरे चानल को सब्सक्राइब, लाइक एंड सेर करिए। ओके फिर एफफ का नेक्स पार्ट इस्टार्ट करते हैं। लाइस पार्ट में हमने सुना था कि विंग जंगल के अंदर मिसिस लैन के घर के बाहर खड़ा था, अब आगे। आगे के इस्टार्ट के घर में कैथ करके क्यों रखा है, और इन्हें होस्ट क्यूं नहीं आ रहा, उस आदमी ने इनके साथ क्या किया है, लगता है इन्हें मेरी मदद की जरूरत है। Wing मिसिस लैंग को अपनी बाहों में उठ थाता है और जंगल के बहार लेके जाता है। Wing बहुत ज़्यादा ठक गया था और मिसिस लैंग को लेकर में रोड़ पर पहुंच जाता है। लेकिन अब उसकी बिल्कुल वे हिम्मत नहीं थी और चलने की विंग मिसिस लैंड को रोट के किनारे रख देता है और खुद भी उनके बगल में बैठ जाता है और इंतिजार करने लगता है ताकि कुछ मदद मिल जाए काफी समय हो जाता है लेकिन कोई वी कार उस रास्ते से नहीं गुजर रही थी विंग सोसता है अब मैं क्या करो यहां से तो कोई भी सवारी नहीं गुजर रही मैं इन्हें कहां लेके जाओ मैं इनकी मदद कैसे करो कुछ समय बाद विंग को कार के लाइट दिखाए देती है वो खोस हो जाता है कि अब उसे मदद मिल जाएगी व और हाथ देके कार को रोकने की कोसिस करता है कार के अंदर वैनिंग और नी हुसेंग थे अंधेरा होने के कारण उन्हें विंग का चैरा नजा नहीं आ रहा था लेकिन उन्हें पता चल रहा था कि कोई उनसे लिफ्ट मांगने की कोसिस कर रहा है वैनिंग कहता है नी हुसें तो उसके पाद चाको हुआ तो उसने हमें नुकसान पहुचाने की कोसिस की तो नी हुसेंग कहता है तुम फिकर मत करो मैं हूँ ना तुम्हारे साथ हमें कुछ नहीं होगा जब उनकी कार विंग के पास पहुंचती है तो उनकी आखे बड़ी-बड़ी हो जाती है क्योंकि अ हमारी बिल्कुल फिकर नहीं है तुमने हमें कितना डरा दिया तुम ऐसा कैसे कर सकते हो तुम क्या करने की सोच रहे थे अब तुम कुछ बोल क्यों नहीं रहे विंग उन दोनों को सांथ कराने की कोसिस कर रहा था लेकिन उन दोनों अपनी ही दोन में लगे हुए थे जब उन दोनों की भड़ास निकल जाती है और उनका दिमाग सांथ हो जाता है तो उन्हें याद आता है कि विंग तो कुछ बोली नहीं सकता और हम उससे जबाब मांग रहे हैं और दोनों विंग से थोड़ा दूर हटते हैं और कहते हैं पहले तुम चलो फिर हमें एक्स्प्ले है कि वह नहीं जानता वह सारे से कहता है सात लेके चलो इने हमारी मदद की बालों अल्ने हुसंग कहुंआ कर अपनी कार के बैक स्थीट में रखता है मिरते को अब्क fraction के बालों को बढ़े ही वेंकिंग जैसी वेंग को देखती है वो भाग कर वेंग के पाथ जाती है और उसे गले से लगा लेती है और फिर उसे गले से लगा कर रोने लगती है नी हुसेंग कहता है वेंकिंग वेंग को छोड़ो और पहले इन्हें चेक करो जिनने मैंने अपने बाहों में उठा रहा ह मैं थक गया हूँ, वैंकिंग कहती है, मैंने तो देखा ही नहीं. इन्हें अंदर रूप में रखो, मैं भी चेक करती हूँ. लेकिन ये कौन है? वैंनिंग कहता है, हमें नहीं पता, ये तो वींग ही बता सकता है. लेकिन सीजे, पहले आप इन्हें ट्रीट करो, बाद में हम से पूछ लेंगे कि ये कौ। बेंगिंग मिसिस लैंग को चेक करती है फिर वहाँ निखलती है। टीन उटिजार कर रहे थे कि बेंगिंग कुछ बताहिं। Ilha । कोई काफी समय से इनके साथ जबलस्ती कर रहा था सब को सुनके बहुत ही बुरा लगता है फिर सब विंग से पूछते हैं अब तुम बताओगे कि तुम्हें ये औरत कहां मिले और तुम कहां गए थे विंग पैन और पेपर लेता है और लिखना स्टार्ट करता है मैं अपनी जिंदगी से हार गया था इसलिए मरने गया था फिर विंग सब कुछ बता देता है जो भी जंगल में हुआ नी हुसेंग कहता है इसका मतलब तुम उस आदमी की पैचान नहीं कर सकते विंग ना में अपना सर हिलाता है कुछ समय बाद मिसिस लैंड को होसा जाता है ओ अंदर से आवाज लग है यह तो अपने बारे में कुछ भी नहीं बता पाएगे अब हम क्या करें क्या हम इने पुलिस के हवाले कर दें पुलिस इनकी फैमली को ढूंड लेगी विंग काबच पर लिखता है मुझे लगता है हमें इनके ठीक होने का इंतजार करना चाहिए हम ऐसी इने किसी के हवा इनको कर दिया तो फिर हम क्या करेंगे हमें ऐसा नहीं करना चाहिए यह तो किसी को पैचान भी नहीं पा रही है जिस व्यक्ति नहीं कैट कर रखा था वह बहुत हमीर लग रहा था उस व्यक्ति नहीं दुबारा ढूंड लिया तो हम यह गलती नहीं कर सकते वैंकिंग तु तुम फिकर मत करो, तुम उन्हें मेरे पास भेज़ दो, मैं उनका पूरा ख्यार रखूंगा, काय कॉलेज के समय से वेंकिंग को पसंद करता था, लेकिन उसकी कभी हिमत नहीं हुई, उसे कुछ बताने की, काय सही समय का इंतजार कर रहा था, कि वेंकिंग को अपने दिल की पीलिम को बता सके, वेंकिंग कहती है काय, मैं कली उन्हें तुम्हारे पास भेज रही हूँ, तुम उन्हें रिसीप कर लेना, और प्लीस वेंक का ख्याल रखना, उसने बहुत कुछ साह है, काय कहता है, वेंकिंग तुम फिकर मत करो, मैं वेंक को अपने छोटे भाई की त तुम मुझे बता देना, काय कहता है, तुम पागल हो, इसकी कोई जोट नहीं है, मैं यहां सब कुछ देख लूँगा, और वेंकिंग को अच्छा नहीं लगेगा अगर तुम पैसे भेजोगी तो, जैसा कि तुमने मुझे उसके बारे में बताया है, उसे किसी की मदद ले करते हैं कि वेंग वहां पर खुछ रहे, उसके सामने अब और कोई भी मुसीबत ना आए, कॉलेज में लेंजा बहुत ही परिसान था, क्यूंकि दो दिन से ना ही विंग, ना ही विंग के दोस्त आये थे, लेंजा को लगता है, सब कुछ ठीक होगा ना, क्या मुझे विंग लेंजा बर पढ़ती है, और वो अपना मुँ बना लेते हैं, वहां से चले जाते हैं, उनका तो मन कर रहा था कि विंग के पाथ जाए और उसे बहुत सारी बाते सुनाएं, लेकिन वो चुप थे, क्यूंकि विंग ने कहा था, कि अगर कोई उसके बार में पूछे, तभी क कुछ कहना, लेंजा का मन कर रहा था, क्यों विंग के दोस्तों के पाथ जाए और पूछे कि विंग कहा है, और ठीक तो है ना, वो दो दिनों से कॉलेज क्यों नहीं आए, लेकिन उसकी हिमत ही नहीं हो रही थी, ने हुसंग वेंग से कहता है, ये कितना बेसरम है, इसने व हमारा विंग हमारे पास नहीं है, लेकिन उसे तो कोई फार्क ही नहीं पार रहा, वेंग कहता है तुम गुसा मत करो, और विंग का ना मत लो, क्योंकि विंग मर चुका है, किसी को नहीं पता चलना चाहिए कि वो जिंदा है, अगर तुम्हें उसके बारे में बात करनी है, तो उसे वजियान कहके बुलाओ, इससे किसी को पता नहीं चलेगा, तुम किसके बारे में बात कर रहे हो, नी हुसें कहता है, तुम ठीक कह रहे हो, ब्रिक टाइम हो जाता है, नी हुसें वो वेंग कैंटिन में बैठे हुए थे, लेंजा हिम्मत करके उनके पास आता है, औ ओ दो दिन से कॉलेज भी नहीं आया, नी हुसें एक सरकास्टिक स्मयल करता है, और वेंग से कहता है, वेंग एक खूनी पूछने आया है, कि जिसे उसने मारा था, वो सही से मारा है या नहीं, उसे डर लग रहा है, कहीं उसका प्लेंट फैल तो नहीं हो गया, फिर नी हुस क्या मतलब क्या हुआ विंको तुम अपना मजाग बन करो कि मुझे यह मजाग बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा लेंजा की सीने में दर्द हो रहा था उसके दिमाग चला कि तुमने उसे जहर दिया था, मैंने तुम्हें उसे ड्रिंक देते वे देख लिया था, मेरे पास तुम्हारे खिलाफ सबूत है, लेकिन हमारे बेव को वेंग की आखरे इक्छा थी, क्यों तुम्हें कोई सजा ना दे, इसलिए मैं अभी तक चुप हूँ, अब तुम म चागल बना रहे हो कि तुमने उसे गला खराब करने की दवाई दी थी, तुमने उसे पावरफुल जहर दिया था, तुम मुझे अपना फोन नमबर दो, तुमें खुछ पता चल जाएगा कि तुमने उसे क्या दिया था, लेंजा उसे अपना कार्ट देता है, कुछ समय बा ने उसेंग को बहुत गुसा आ रहा था, लेंजा कहता है, ये मैंने क्या किया, मुझे कितनी बड़ी गलती हो गई, मैंने अपने प्यार को अपने हाथों से मार डाला, अब मैं क्या करूँ, मैं ऐसा कुछ नहीं करना चाता था, ये मुझे क्या हो गया, उस दिन विंग कित पर बैठा, वो जब लैंज़ा को देखता है, वो बहुत खुश होके लैंज़ा के पाँ जाता है, और कहता है बेभी, तुम कहां थे? लेंजा कुछ नहीं बोलता वो सीधा मिंग्याओ को कीच केक चाटा मारता है पूरी किला से देखकर हैरान थी कि लेंजा ने मिंग्याओ को क्यों मारा लेंजा कहता है तुमने ऐसा क्यों किया तुम्हें क्या लगा था, तुम गुना करके बच जाओगे, मिंग्याउ कहता है बेबी तुम्हें कुछ गलत फहमी हो गई है, किसने कहा कि मैंने उसे जहर दिया, मिंग्याउ ने सोचा था कि किसी को कुछ पता नहीं चलेगा, क्यूंकि उसका तो कोई परिवार भी नहीं है जो उसके बारे में पूस्टाच करेगा लेकिन उसे नहीं परता था लैंजा इतनी जल्दी पता लगा लगा लेगा लैंजा मिंग्याओकू बालों से खीच कर कॉलेज के बाहर ले जाने लगता है पूरा कॉलेज ये ड्रामा देख रहा था धीरे धीरे ये बात आग की तरह पूरे कॉलेज में फैल गई कि विंग मर गया और मिंग्याओं ने उसे जहर दिया था जिन लोगों की मन में कल तक विंग की प्रती जहर था आज जो लोग आपस में बात कर रहे थे बिचारे के साथ ऐसा नहीं होना चाहे था मैंने तो कभी भी उसे किसी से लड़ते हुए भ बाली बात भी गलत है बिचारे को बचपन से प्यार नहीं मिला और यह मिंग्याओं किसी को कैसे जहर दे सकता है दूसरे स्टूडेंट कहता है तुमने सिंगिंग कॉम्पटीशन में नहीं देखा उसके दोसों से हॉस्पिटल कैसे लेके जा रहे थे उस समय तक सरी बन गई जैसे लोबर ने उसे बुली नहीं किया था वैंनिंग कहता है लेकिन मैं यह क्या सुन रहा हूं कि लेंग्याओं ने त्रिंक दिया था विंग को देने के लिए और लेंजा को नहीं पता था कि उसमें जहर है निहुसेंग कहता है मुझे नहीं पता उसे कितना पता था यह नहीं लेकिन मैं उसे माफ नहीं करूंगा वैंनिंग कहता है लेकिन लेंजा उस मिंग्याओ को कहां लेके जा रहा था निहुसें मिंग्याओं को पुलिस इस्टीशन लेके आता है और उसे पुलिस इस्टीशन के अंदर धक्का दे देता है पुलिस लेंजा को जानते थे वो अपनी सीट से उड़ जाते हैं और कहते हैं सर आप यहां क्यों आए हैं लेंजा कहता है मैं खूनी हूं मुझे गिरफतार कर रहे और इसे भी करिए जिसने मुझे खून करवाया है पुलिस कॉल करके लेंजेशन को बुला लेते हैं लेंजेशन जब पुलिस इस्टीशन पहुंसते है तो लेंजा उनके गले लगकर रोने लगता है और ब्रदा इस मिंग्याओंने मुझे खूणी बना दिया मिंग्या मैंने कहा था कि डैट पर और नहीं मिंग्याओ पर किसी पर भरोसा मत करना लैंसीचन पुलीस से कहते हैं सर अब हम क्या करें पुलीस कहते हैं सर आपको फिगा करने के कोई जोड़ नहीं है क्योंकि लैंजा सर को कुछ नहीं होगा उन्हें नहीं पता था कि ड्रिंक में जहर है इसलिए हम सब कु सम्हाल झेंगे पुलीस मिंग्याओ को जेर में डाल देते हैं और लेंजा से उस सारी रिपोर्ट ले लेते हैं लेंजा कहता है लेकिन मैं सजबुगत ना चाहता हूँ मैंने बाप किया है लेंसिचे लेंजा को जवश्डस्ति पुलिस स्टेशन से लेके चले जाते हैं कॉलिस कॉलेज से कॉम्प्टीशन के दिन सारी फुटेज निकलबा लेते हैं जिस्सके साब पता चलता है कि मिंग्याओं ने लेंजा ब्रिंक दिया था और फिर लैंजा ने विंग को और डिंग दिया था मिंग्याओ के पैरंस उसे जल से निकलवाने के लिए आते हैं लेकिन सारे सबुत मिंग्याओ के खिलाफ थे इसलिए उसे बेल नहीं मिलती मिंग्याओ के पैरंस कहते हैं ये तुमने क्या कर दिया हमने तुमें कुछ ज़्यादा ही सरपर चड़ा दिया था जिसके बज़े से आज हमें ये दिन देखना पड़ रहा है हमारी कितनी बदनामी हो रही है मिंग्याओ कुछ नहीं बोलता वो सरफ चुप चुप सुनी जा रहा था उसके पैस वहां से चले जाते हैं मिंग्याओ कहता है विंग तुमने मरने के बाद भी मेरी जिंदगी बरबात कर दे इधा मिस्टर लेंड जब जंगल में गए थे तो मिसिस लेंड वहां नहीं थी वो बहुत ज़्यादा बेचैन हो गए थे आखिर किसने इस घर का ताला तोड़ा और मिसिस लेंड को हर जगा ढूंडते हैं लेकिन वो कहीं नहीं मिलती मिस्टर लेंड घर वापिश चले जाते हैं वो अपनी डायरी निकालते हैं और उसमें से एक डिटेक्टिव का नंबर निकालते हैं और कहते हैं कैसे भी मिसिस लेंड को ढूंडो मैंने 17 सारलों से उसे जंगल में छुपा रखा था वो कैसे भाग सकती है उसकी मदद किसने की जल्दी पता लगाओ मेरा दिमाग फटा जा रहा है वो मुझे छोड़के नहीं जा सकती मिस्टर लेन गुसे से आग बबुला हो रहे थे वो इतनी तेटेज बोल रहे थे क्योंकि वो भोल गये थे कि उन्होंने ये बात किसी को नहीं बता रखी उन्होंने ये बात सबसे छुपा रखी है लेकिन ये सारी बाते सुनके किसी का दिल तूटा जा रहा था जो भी मिस्टर लेन ने अब बोला उसने सब को सुना था उन्हें अपने कानों पर यकीन नहीं आ रहा था लेकिन एक ऐसा भी था जो कह रहा था मुझे तो इन पर पहले ही सक था ओके गाइज आज का पाटे हैं रखते हैं बाई ठैंक्यू